पर्मार्त की पकड़न्डे पर्मार्त की कहानिया दिप्तेश के साथ आज की कथार लक्षमन जी नहीं सोये 14 वर्षों तक श्री रामचंदर जी को जब उनके पिता दशरत राजबाड सौपने वाले थे तभी उनकी दूसरी पतनी केकई को उनकी दासी मंधरा ने खूब बढ़काया मंधरा ने कहा कि राजा तो आपके बीटे भरत को बनना चाहिए इसके बाद राणी केकई ने राजा दशरत से दो वर मांगे पहला भरत को गद्धी मिलनी चाहिए और दूसरा श्री राम को 14 वर्ष तक वन में रहना होगा राजा दशरत को अपनी पतनी के वर पूरे करने पड़ी जब श्री राम चंद्र जी वनवास के लिए अयोध्या से निकले तब लक्षमन जी ने भी उनके साथ जाने की इच्छा जाहिए लक्षमन के वन जाने की बात सुनकर उनकी पतनी उर्मिला भी साथ जाने की जिद करने लगती है तब लक्षमन अपनी पत्नी उर्मिला को समझाते हैं कि वो अपने बड़े भाई और मा समान भावी सीता की सेवा करने के लिए जा रहे हैं अगर तुम यानिकी रानी उर्मिला वनवास में साथ चलोगी तो मैं ठीक तरह से सेवा नहीं कर पाऊंगा अपने बड़े भावी की लक्षमन के सेवा भाव को देखकर उर्मिला साथ जाने की जिद्ध छोड़ देती है और महल में ही रुख जाती है वन में पहुँचकर लक्षमन भगवान राम और सीता के लिए एक कुटिया बनाते हैं जब राम और सीता कुटिया में विश्राम करते थे तब भ्राता लक्षमन बाहर पहरेदारी करते थे वन्वास में पहले दिन जब लक्ष्मन पहरेदारी कर रहे थे तब उनके सामने निद्रा देवी प्रकट हो लक्ष्मन ने निद्रा देवी से वरिदान मांगा कि वो 14 वर्षों तक निद्रा मुक्त रहना चाते हैं नित्रा देवी ने कहा कि तुम्हारे हिस्से की नींद किसी और को लेनी ही होगी। लक्ष्मन कहते हैं कि उनके हिस्से की नींद उनकी पत्नी आप उर्मिला को दे दे। इस कारण लक्ष्मन 14 साल तक नहीं सोए और उनकी पत्नी उर्मिला लगातार 14 वर्षों तक सोती रही। 14 वर्षों के बाद जब भगवान राम और माता सीता के साथ जब लक्षमन अयोध्या वापस आए तब नीन की अवस्था में राम चंदर जी के राज दिलक समारों में पूर्मिला भी उपस्ति थी ये देख लक्षमन को हसी आती है जब लक्षमन से हसी की वजह पूची गई तो उन्होंने निद्रा देवी के वर्दान के बारे में सब कुछ पताया लक्षमन ने कहा कि जब मैं उबासी लूँगा तब उर्मिला की नीद खुलेगी लक्षमन जी की इस बात को सुनकर सभाब में मौजूद सभी हस पड़े सभी को हसते देख उर्मिला लज्जावश समारों से उठकर बाहर चली जाती है हुआ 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 है